हलो गुड मॉर्निंग बच्चों इससे पहले वाला वीडियो मैंने आपको भीजा था उसमें हिंदी का टेस्ट मैंने आपको दिया था और सारे बच्चों ने कर लिया होगा ठीक है अब मैं आपको मैट्स का टेस्ट लूंगी आपका मैट्स का ठीक है मैं जैसा कि मैंने आप को बताया था मैंने आपको क्या दिया था नंबर दिये यह ज़स्ट आफ्टर विफोर बिट बीन ओके इसल अब मैं आपको बताती हूं कि आपको टैस्ट कैसे तरीकशना सारी बच्चों एक नोट बुक तैयार कर ली होगी मैंस की ठीक है इस तरीके से मैंस की आपको एक बूक है अब इसमें हम अब किस तरीके से टेस्ट लेंगे ठीक है देखो डेट मेंशन करेंगे पहले हम फिर रिवीजन टेस्ट लिखेंगे उसके बाद हम अपना कोश्चन लिखेंगे write the numbers that come just before just after and between before means before means पहले और after means बाद में और between means बीच में ठीक है तो अब हमें यह नमबर दीखना है यह हमने box इसलिए बनाए है box बने हुए है copy है वह हमारी जो notebook है वह box वाली है लेकिन हमें फिर भी pencil से इस तरीके से box बनाने सारा काम आपको work जो है आपको pencil से ही करना है ठीक है तो जब हम pencil जब नमबर लिखेंगे तो अब हमको यहां इसका between वाला नमबर लिखना है तो हम box बनाएंगे ठीक है 8 और 10 के between में कौन सा नमबर आता है वो आपको यहां लिखना है आप box बनाओगे तो मैं पता चलेगा कि आपने after वाला नमबर लिखा है या between वाला लिखा है या before वाला लिखा है ठीक है तो इस तरीके से आपको box सब को बनाने है ठीक है इस तरीके से यह देखिए यह 10 नमब इस तरीके से आपको box बना लिखना है 93 के बात कौन सा नमबर आता है three seven से Hodlamation के बात कौन सा नम बनाता है यह आपको तैस्ट देना अच्छी तरीके से और जब आपका test हो जाएगा तो आप क्या करोगे अपने मदर को या father को या बड़े साटर है उनको या ब्रादर को जिसको भी आप ये टेस्ट देना और चेक करवाने की आपने कितना सही किया है और यह आपका टेस्ट है 10 नमब'RE का मैं और लिख देती हूँ यह आपका टेस्ट है 10 नमबर का ओके आप आप 10 में से आपके नमबर आएंगे आप जतना आप सही करोगे ओके अच्छी तरीके से टेस्ट देना टेस्ट के लिए बेस्ट आप लाग ओके बटा थेंक यू